एक नवंबर को कैथोलिक कलीसिया सब संतों का पर्व मनाता है, जो सभी ज्ञात और अज्ञात संतों को सम्मानित करने के लिए समर्पित एक उत्सव है। यह पर्व विश्वासियों को इन पवित्र पुरुषों और महिलाओं के जीवन पर विचार करने और उनसे प्रेरणा लेने के लिए आमंत्रित करता है। All saints day की उत्पत्ति ईसाई धर्म के प्रारंभिक शताब्दी में हुई थी। प्रारंभ में ईसाई अपने विश्वास के लिए मरने वाले शहीदों को याद करते थे, लेकिन जैसे जैसे उनकी संख्या बढ़ती गई, एक आम पर्व आवश्यक हो गई। चौथी शताब्दी तक सब संतों का सम्मान करने के लिए एक दिन अलग रखा गया था, विशेषकर उनके लिए जिनके पास कोई विशिष्ट पर्व नहीं था। सब संतों का पर्व इस महीने में अनोखा है कि यह किसी एक संत पर ध्यान केंद्रित नहीं करता, बल्कि संतों के संपूर्ण समागम का स्मरण कराता है। इसमें प्रेरित, शहीद, विश्वास पात्र और जीवन के हर युग और हर क्षेत्र के पवित्र लोग शामिल हैं। यह समय, स्थान और लिंग की सीमाओं से परे जाने वाला उत्सव है। यह पुराने या नए या यूरोपीय या एशियाई या पुरुष या महिला के बीच अंतर नहीं करता है। यह एक ऐसा दिन है जो अप्रसिद्ध संतों और उन लोगों को मान्यता देता है जिन्होंने चुपचाप पवित्र जीवन जिया है, जिनमें वे लोग भी शामिल हैं जिनके नाम इतिहास में खो गए हैं, लेकिन जिनकी पवित्रता ईश्वर को ज्ञात है। यह इस विश्वास पर प्रकाश डालता है कि हर किसी को संत बनने के लिए बुलाया जाता है, केवल चर्च द्वारा संत घोषित किए गए लोगों को नहीं। यह पर्व इस विचार को रेखांकित करता है कि प्रेम, सदाचार और ईश्वर के इच्छा के प्रति समर्पित जीवन जीने से संत बन सकता है। यह दिन पृथ्वी पर चर्च और स्वर्ग में संतों के बीच आध्यात्मिक बंधन पर भी जोर देता है, जिसे संतों का समुदाय कहा जाता है। यह एक शक्तिशाली अनुस्मारक है कि दिवंगत विश्वासी लोग चर्च से अलग नहीं हुए हैं, बल्कि एक ही परिवार का हिस्सा है। सब संतों के पर्व से जुड़ी एक दिलचस्प कहानी हेलोवीन से इसका संबंध है। मध्ययुगीन चर्च में एक नवंबर से पहले की शाम जिसे ऑल हेलोज ईव के नाम से जाना जाता है, पर्व की तैयारी में प्रार्थना और ध्यान का समय है। समय के साथ ईसाई और पूर्व ईसाई परंपराओं को मिलाकर कपड़ा पहनने और अलाव जलाकर पर्व मनाने जैसे रीति रिवाज विकसित हुई। ये कई देशों, विशेष रूप से पश्चिमी यूरोप और संयुक्त राज्य अमेरिका में अत्यधिक उत्साह और हास्य की भावना के साथ मनाया जाता है। आज की दुनिया में जहाँ चुनौतियाँ और आकर्षण अक्सर हमें गहरी आध्यात्मिक विचार से दूर खींचते हैं, all saints day विश्वास और आशा की शक्ति की याद दिलाता है। यह हमें सामान्य संघर्षों से परे देखने और ईश्वर की असाधारण कृपा की तलाश करने के लिए कहता है। संतों का पर्व मनाकर हमें याद दिलाया जाता है कि पवित्रता सुदूर अतीत के लिए आरक्षित नहीं है। यह प्रेम और सच्चाई में जीने के इच्छुक किसी भी व्यक्ति की पहुंच के भीतर एक लक्ष्य है। यह हमें अपने दैनिक जीवन में अधिक दयालुता, प्रेम, करुणा और सेवा के लिए प्रयास करने का प्रोत्साहन देता है। दुनिया भर में सब संतों का पर्व अलग-अलग तरीकों से मनाया जाता है। भारत और फिलीपींस में परिवार all saints day मनाने की तैयारी में अपने प्रियजनों की कब्रों को साफ करने और सजाने के लिए कब्रिस्तानों में इकट्ठा होते हैं। पोलैंड और अन्य पूर्व यूरोपीय देशों में लोग मृतकों की कब्रों पर जाते हैं, मोमबत्तियां जलाते हैं जो कब्रिस्तानों को रोशनी के चमकते क्षेत्रों में बदल देते हैं। मेक्सिको में सब संतों का पर्व मृतकों के दिन से गहरा संबंध रखता है, जो संतों और प्रियजनों दोनों की स्मृति का पर्व मनाता है। हालांकि परंपराएं अलग-अलग होती है, दिन का सार एक ही रहता है: संतों का सम्मान करना और उनके उदाहरण के माध्यम से ईश्वर के करीब आना। जैसे कि हम एक नवंबर को सब संतों का पर्व मनाते हैं, आइए याद रखें कि संत हमारी आध्यात्मिक यात्रा में दूर के व्यक्ति नहीं बल्कि करीबी साथी हैं। उनका जीवन ईश्वर की कृपा में जीने के लिए एक मार्गदर्शन प्रदान करता है और उनका उदाहरण हमें दिखाता है कि पवित्रता सभी के लिए संभव है। उनकी कहानियाँ हमें पवित्रता की ओर अपना रास्ता अपनाने के लिए प्रेरित करें। इस आशा में विश्वास रखें कि कि उनकी तरह हम भी एक दिन स्वर्ग की संगति में शामिल हो सके।